हेलो बच्चों, मेरा नाम है अंकित और मैं आप सभी का education baba के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे स्वागत करता हूं। तो आप सभी से जैसा कि प्रॉमिस था कि ये जो वीडियो आने वाली है दो सीरीज में आने वाली है, दो पार्ट में आने वाली है। तो पहला पार्ट हम लोग कर चुके हैं जिसमें से 200 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर जितने भी पूछे गए हैं वो सारे करवाए गए हैं और इस पार्ट में रेस्ट ऑफ जितना भी बच गया है ये सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर आज हम क्लियर करवाने वाले हैं। आज पूरी तरह से क्लियर हो जाएगा, यानी कि 2009 से लेकर के 2022 के बीच में जितना भी Bihar Board में या झारखंड बोर्ड में जितने भी हिंदी भाषी राज्य है वहाँ भी जो पूछे गए क्वेश्चन है ना वो लगभग लगभग सारे आपको कवर हो जाएंगे। 12-13 साल का क्वेश्चन है, ये सब हम लोग कवर करवाने वाले हैं। और बहुत सारे बच्चे पूछ रहे थे कि सर कल क्लास नहीं हुई, कल क्लास होगी या नहीं। तो कल के जो क्लास थी वो थोड़ी सी शेड्यूल में दिक्कत हो गई थी, थोड़ा सा टेक्निकल इशू था, इसलिए नहीं हो पाई, तो इसलिए ये क्लास जो है आज होने वाली। ओके, बिल्कुल। गुड इवनिंग बच्चों, वेरी गुड इवनिंग और राम राम, राधे राधे बच्चों। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। 2009 से 22 तक का पीडीएफ डाल दीजिए। अच्छा, पीडीएफ के लिए मैं बात कर लूँगा, वैसे तो कोई इंस्ट्रक्शन नहीं है, मैंने पहले भी कहा था कि कोई इंस्ट्रक्शन नहीं है पीडीएफ के लिए, लेकिन फिर मैं बात करूंगा। लेकिन मैं पहले कह देता हूं कि आप लोग अपना नोटबुक और पेन साथ में लेकर के बैठिए ताकि आप नोट कर पाए। वैसे तो प्रीवियस ईयर है, ऑलमोस्ट सारे स्टूडेंट के पास होगा ही, लेकिन जिनके पास नहीं होगा वो नोट कर सकते हैं। ओके ओके बिल्कुल। गुड इवनिंग बच्चों, गुड इवनिंग। और उसके बाद आप लोग शेयर कर दीजिए सेशन को, और जो भी नए बच्चे हैं उनके लिए मैं कह दूं कि इससे पहले एक क्लास हो चुका है, ठीक है। ये जो क्वेश्चन आंसर का जो सेशन चल रहा है ना क्वेश्चन बैंक का, इसका एक सेशन एक क्लास हो चुका है और इसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यह सेशन देखने के बाद आप जाइएगा, उस लिंक पे क्लिक कीजिएगा और ये क्लास भी देख जाइएगा। और इससे पहले भी जो one chapter one video solution जो था, जो मैं लेकर के आया था आप लोगों के लिए, वो सब भी उस प्लेलिस्ट में है, तो आप एक एक करके देख जाइएगा। ओके, रिकॉर्डेड नहीं है, ये लाइव क्लास है, रिकॉर्डेड नहीं है। आप सभी बच्चों से ठीक है, आप सभी बच्चे एक बार जल्दी से लाइक कर दे सेशन को, जल्दी से एक बार लाइक कर दे, उसके बाद फिर सेशन को शुरू करते हैं, ठीक है। पीडीएफ ओके, मैं बात कर लूंगा पीडीएफ के लिए, पहले सेशन को लाइक करिए और फिर सेशन को शुरू करते हैं मैं, ठीक है। कोई न्यू स्टूडेंट है क्या? कोई बच्चे ऐसे जो न्यू स्टूडेंट है? अगर कोई न्यू स्टूडेंट है तो बताइए मुझे।
गुड इवनिंग, गुड इवनिंग बच्चों, very good evening. Please sir PDF डाल दीजिए, बुक में बहुत गलती था। हाँ बुक में गलत है, ये बात तो मुझे पता है कि बुक में गलत है, इसलिए तो मैं बताता हूँ आप लोगों को। एक बार जल्दी से लाइक कीजिए, और कोई न्यू बच्चे हैं तो वो भी आ, यस सर है न्यू बच्चे, बिल्कुल न्यू बच्चे हैं तो आपका जो है ये दूसरा सेशन है, यानी कि ये दूसरी क्लास है यूट्यूब पे, और इससे पहले एक क्लास हो चुकी है, तो ये क्लास अब पहले आप कर लीजिए, इसके बाद आप जाइएगा, ठीक है। और आपको यहाँ इसी के डिस्क्रिप्टिव, इसी के डिस्क्रिप्शन में, यानी कि जो मोर का ऑप्शन होता है वहां पे क्लिक कीजिएगा, पूरा प्लेलिस्ट आपके सामने होगा। और इससे जस्ट पहले जो वीडियो, जो लेक्चर हो चुका है यूट्यूब पे, वो जा करके आप देख लीजिएगा, जो क्वेश्चन आंसर का सेशन है। और वन वीडियो वन चैप्टर का भी जो सेशन है वो जा करके आप देख लीजिएगा, आपको अच्छा लगेगा और सारे के सारे कंसेप्ट जो है आपको क्लियर हो जाएंगे। ओके, तो न्यू स्टूडेंट के लिए जो भी मैसेज था मैंने बता दिया आप लोगों के लिए। और अब की जो है क्लास आज की हम लोग शुरू करते हैं। ओके, आज की क्लास जो है शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, आंसर करिएगा। पूरब बनाम पश्चिम पदबंध का आशय किससे है, आंसर करिए। इसके बाद टाइम के अकॉर्डिंग हम लोग ले चलेंगे, ठीक है। आपको मौका भी दिया जाएगा आंसर करने का और फिर मैं बताऊंगा भी, ठीक है। हाँ मुझे पता है आप न्यू नहीं हो। ओके, ये क्या दिख रहा है आपको, ऑब्जेक्टिव दिख रहा है कि सब्जेक्टिव दिख रहा है? एक बच्चा कह रहा है सर ऑब्जेक्टिव है या सब्जेक्टिव है, तो ये दिख क्या रहा है, ये किस कैसा क्वेश्चन है, ऑब्जेक्टिव है या सब्जेक्टिव है, आप डिसाइड करो। आपको अभी तक ये नहीं फर्क पता है, दोनों में डिफरेंस नहीं पता है कि ऑब्जेक्टिव कौन सा होता है या फिर सब्जेक्टिव कौन सा होता है, तो आपके लिए पहले ये क्लियर करना जरूरी है। ऑब्जेक्टिव जो होता है एक नंबर वाले क्वेश्चन होते हैं, उसमें चार ऑप्शन होते हैं, जैसा कि ये है, ठीक है, वस्तुनिष्ठ प्रश्न कहते हैं जिसको। सब्जेक्टिव जो होता है दो टाइप का होता है, एक लग, एक लघु उत्तरीय होता है, एक दीर्घ उत्तरीय होता है। जो लघु उत्तरीय होता है वो दो नंबर वाले हो, दो नंबर का होता है, और जो दीर्घ उत्तरीय होता है वो पांच नंबर का होता है। तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा। ओके ओके, नेक्स्ट आ रहा है आपका आंसर वन का बी आ रहा है। ओके, बी आ रहा है, देखते हैं क्या है। शीत युद्ध से पूरब बनाम पश्चिम जो है पदबंध जो है, ये शब्द जो है किससे है, विश्व युद्ध से है या फिर शीत युद्ध से है या तनाव शैथिल्य से है या उत्तर शीत युद्ध दौर से है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा हम लोगों का शीत युद्ध हो जाएगा। बी ऑप्शन जिनका भी है बिल्कुल राइट आंसर है, ठीक है। विश्व युद्ध, दो विश्व युद्ध जानते हैं, पहला विश्व युद्ध जो हुआ था 1914 से 1918 के बीच और दूसरा जो हुआ था उन्नीस सौ उनचालीस से 1945 के बीच, ठीक है। तनाव शैथिल्य का दौर जो शुरू हुआ 1980 के दशक के बाद हुआ, 1970 से 80 के बीच हुआ था, ठीक। और उत्तर शीत युद्ध का संबंध है, यानी कि जब शीत युद्ध खत्म हुआ था, यानी कि उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद के समय से है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो ध्रुवीयता का लक्षण क्या है? अमेरिका का प्रभुत्व, दो ध्रुवीयता, नाम से ही पता चल रहा है ना, दो ध्रुवीयता, ठीक है, तो दो मतलब दो होगा, ठीक है। तो अमेरिका का प्रभुत्व यानी सिर्फ एक का ही जिक्र हो रहा है, सोवियत संघ का प्रभुत्व यहाँ भी एक का ही जिक्र हो रहा है, अमेरिका व सोवियत संघ का प्रतिद्वंदी प्रभुत्व यानी कि दोनों का यहाँ जिक्र हो रहा है, और सोवियत संघ व चीन का प्रभुत्व, लेकिन ऑप्शन के अकॉर्डिंग जैसा कि हम लोगों ने पढ़ा है, दो ध्रुवीयता का जो संबंध है किससे, सोवियत संघ और अमेरिका के प्रतिद्वंदी प्रभुत्व से। तो हमारा आंसर जो हो जाएगा सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, सी ऑप्शन हमारा आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। ओके, बिल्कुल आप सारे बच्चे आंसर करते रहिए, ठीक है, मैं देख भी रहा हूं आपके आंसर, इसलिए आप आंसर करते रहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तनाव शैथिल्य का दौर कब शुरू हुआ? आंसर करिए, बहुत सारे बच्चे जानते होंगे तनाव शैथिल्य का दौर कब शुरू हुआ। Third number question, subjective question करवाइएगा टाइम के अकॉर्डिंग। मैंने आ, मैंने बताया था ना कि टाइम के अकॉर्डिंग चलेंगे, ठीक। तो पहले मेरा जो आप लोगों से मेरा जो प्रॉमिस किया है, मैंने क्या प्रॉमिस किया था ये सेशन लाने से पहले, जब फर्स्ट डे मैं सेशन लेकर के आया था तो मैंने क्या आप लोगों से प्रॉमिस किया था कि मेरा प्रॉमिस है कि आप लोगों में मैं कोशिश करूंगा हर बच्चा पचास में पचास लाए जो मेरे साथ सेशन में जुड़ा हुआ है, खासकर ऑब्जेक्टिव। और मैंने कहा था कि मुझे टाइम मिलेगा तो मैं देखूंगा, मैं सब्जेक्टिव लाऊंगा, लेकिन मेरा पहला फोकस, मेरा प्राइमरी फोकस जो था पचास में पचास ऑब्जेक्टिव के लिए था, और सारे बच्चे जानते हैं इस बात को। ओके, सारे बच्चे जानते हैं, ठीक है, बिल्कुल। क्या आ रहा आंसर आपका? तीन का सी आ रहा है, 1970 के बाद, बिल्कुल सही है, 1970 के बाद सी ऑप्शन हो जाएगा, सी ऑप्शन हो जाएगा हमारा सही आंसर। तनाव शैथिल्य का मतलब क्या है? जो तनाव था, जो टेंशन दोनों के बीच था, यानी कि यूएसए और यूएसएसआर के बीच जो टेंशन था वो शैथिल्य पर गया, यानी कि कम पड़ गया। अब लगा कि इसके बाद जो है ना अब किसी तरह का प्रतिद्वंदता नहीं रहेगा, इसी को तनाव शैथिल्य का दौर कहा गया था। और यह जो दौर था 1970 के बाद देखने को मिला था दोनों के बीच। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्यूबा संकट किस वर्ष उत्पन्न हुआ था? क्यूबा संकट किस वर्ष उत्पन्न हुआ था? तो क्यूबा संकट जो उत्पन्न हुआ था आप सभी को पता है उन्नीस सौ बासठ में क्यूबा संकट उत्पन्न हुआ था, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। शीत युद्ध का चरम बिंदु क्यूबा संकट को कहा जाता है, क्योंकि ऐसी स्थिति उत्पन्न हो गई थी जो जैसे लगा था कि दोनों जो महाशक्तियां हैं यूएसए और यूएसएसआर, इन दोनों के बीच जो है युद्ध अब होकर रहेगा, इसलिए क्यूबा संकट को शीत युद्ध का शीत युद्ध का चरम बिंदु कहा जाता है। ठीक है, तो आ सकता है क्वेश्चन कि निम्न में से किसे शीत युद्ध का चरम बिंदु कहते हैं, तो क्यूबा संकट। वहीं बर्लिन की दीवार को शीत युद्ध का बर्लिन की दीवार को शीत युद्ध का प्रतीक कहा जाता है। ओके, ठीक है, समझ में आ गया होगा बिल्कुल।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, और इकसठ में क्या हुआ था? इकसठ में हुआ था बेलग्रेड में क्या हुआ था? पहला गुटनिरपेक्ष सम्मेलन हुआ था। तो ऐसे भी ये देखते रहिए, जो जो ऑप्शन मिलता है यहाँ से हम लोग डिस्कस भी करते जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोवियत संघ ने कौन सा सैनिक गुट बनाया था? सोवियत संघ ने कौन सा सैनिक गुट बनाया था? तो सोवियत संघ ने जो सैनिक गुट बनाया था यह वार्सा संधि बनाई गई थी सोवियत संघ के द्वारा। तो डी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। कब बनाया गया था? 1955 में बनाया गया था। कितने सदस्य थे? आठ सदस्य थे। और कब समाप्त हो गया, कब डिजॉल्व हो गया? तो उन्नीस सौ इक्यावन में डिजॉल्व हो गया। 1955 में बना था, 1955 में बना था, 1991, इक्यावन शायद मैंने बोल दिया, उन्नीस सौ इक्यानवे में यह खत्म हो गया था, ठीक है। आठ सदस्य थे इसके। वार्सा जो है पोलैंड में एक जगह था, वहीं पे संधि साइन हुई थी नाटो को काउंटर करने के लिए। नाटो और नाटो के जो पश्चिमी यूरोप के सहयोगी देश थे उसको काउंटर करने के लिए, उसको जवाब देने के लिए सोवियत संघ ने वार्सा संधि बनाई थी। ओके, नेक्स्ट, और नाटो आपको पता होगा उन्नीस सौ उनचास में इसका गठन किया गया था। गठन के वक्त बारह मेंबर थे, वर्तमान में तीस मेंबर है। हेडक्वार्टर ब्रुसेल्स बेल्जियम है। सीटो और सेंटो एशिया में बनाए द्वारा बनाया गया अमेरिका का सैन्य संगठन था जिसमें पाकिस्तान शामिल हो गया था और इसी के इसी को काउंटर करने के लिए भारत ने उन्नीस सौ इकहत्तर में सोवियत संघ के साथ मित्रता की संधि साइन कर ली थी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जी सेवेंटी सेवन का आशय किस देशों से है? क्वेश्चन बैंक का आंसर गलत है, और चूंकि ये देखिए ऐसा प्लेटफॉर्म है यहाँ पे हर लोग देखेंगे, ठीक है, तो मेरी पूरी कोशिश रहती है कि मैं जहां से भी लाऊं बिल्कुल रिसोर्स के साथ लेकर लेकर के आऊं, जो भी चीजें बिल्कुल फैक्ट के साथ लेकर आऊं, प्रूव के साथ लेकर के आऊं, ताकि ये आप लोग ना कह सके कि सर ये गलत है। क्वेश्चन बैंक में आंसर डेफिनेटली गलत दिए हुए वहां पे, ठीक है, मैं इससे एग्री करता हूं बिल्कुल। जी सतहत्तर का आशय विकासशील देशों से आप सभी जानते हैं, सतहत्तर कंट्री है इसमें टोटल सेवेंटी सेवन कंट्री है, ठीक है, और विकासशील देशों का संबंध, विकासशील देशों का संबंध बिल्कुल जी सेवेंटी सेवन विकासशील देश हो जाएगा। Answer number option number B हमारा राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने नाटो में अमेरिकी नेतृत्व का विरोध किया था? किस देश ने नाटो में अमेरिकी नेतृत्व का विरोध किया था? ब्रिटेन, फ्रांस, पश्चिमी जर्मनी या इटली? तो फ्रांस जो देश था उसने नाटो में अमेरिकी नेतृत्व का विरोध किया था, तो ऑप्शन नंबर बी जो हो जाएगा हमारा राइट आंसर हो जाएगा। यहां से एक बात पता चलती है, बिल्कुल सिक्स का बी हो जाएगा। यहां से एक बात पता हमें चलती है कि यानी कि जो नाटो का नेतृत्व जो करता है ना वो अमेरिका करता है। अगर अमेरिका नाटो का नेतृत्व नहीं करता तो फ्रांस इसका विरोध नहीं करता, ठीक है। यहां से एक बातें क्लियर है बिल्कुल बिल्कुल। आगे बढ़ने से पहले मैं देख लूं आप सब लोगों के जो है बहुत सारे बच्चे जुड़े हैं लेकिन जो है लाइक कम है, तो एक बार बच्चों आप लोग जल्दी से लाइक कर दो, ठीक है, कंजूसी मत किया करो, कंजूसी मत करो, लाइक कर दो जल्दी से। ओके, बिल्कुल, चलिए, है लाइक, ओके, चलिए, good evening, good evening, good evening. Next question है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, रोनाल्ड रीगन किस देश के राष्ट्रपति थे? रोनाल्ड रीगन किस देश के राष्ट्रपति थे? तो रोनाल्ड रीगन जो राष्ट्रपति थे यह अमेरिका के राष्ट्रपति थे। तो हमारा आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यूएसए हो जाएगा। Ronald Reagan, Barack Obama, Donald Trump, वर्तमान में जो बाइडन, ये सब के सब अमेरिका के राष्ट्रपति थे और इनका नाम पूछा जाता है। ओके, एक बात मैं और कह दूं कि जिन बच्चों को दिक्कत हो रही है, कंसेप्ट समझने में दिक्कत हो रहा है कि कैसे क्या हुआ नहीं हुआ, ठीक है, तो आप जा करके जो one video one chapter solution है वो जरूर देख लीजिएगा, उसमें आपको पूरी तरह से कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। हालांकि करवाया गया उसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ही है, लेकिन काफी डीप में जाके करवाया गया है, कंसेप्ट के साथ करवाया गया है। क्योंकि यहाँ पे नंबर ऑफ क्वेश्चंस ज्यादा है इसलिए मैं हर क्वेश्चन को एक्सप्लेन नहीं कर करूंगा, और अगर करता भी हूं तो मैं ओरली कर देता हूं, लेकिन वहां पे मैंने लिख लिख के हर क्वेश्चन को एक्सप्लेन किया है। ओके, तो इसलिए जो नए बच्चे हैं या जिन बच्चों को ये समझ में नहीं आ रहा है वो सारे बच्चे जाकर के जरूर देख लेंगे एक बार। ओके, हाँ, और आपकी जो, आपका जो एग्जाम है Political Science का शायद छः को है, शायद छः को Political Science का एग्जाम है, तो एक बार कंफर्म कीजिए तो आप लोग, आप लोगों के पास शेड्यूल होगा ना, छः को Political Science है मेरे ख्याल से, एक बार आप लोग कंफर्म करिएगा यस या नो में, ठीक है। उसके बाद मैं बताता हूं मैं क्या बोलने वाला था। उससे पहले हम लोग, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। गुटनिरपेक्ष देशों का प्रथम शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? छह को है, बिल्कुल, चार को, चार को नहीं है, छह को होना चाहिए मेरे ख्याल से, छह को है ना, हाँ बिल्कुल, पांच को, छह को है बच्चों, छह को है, छह को होगा Political Science. तो चार और पांच को आपकी क्लास चलने वाली है Political Science की, ठीक है, चार और पांच जनवरी को, ठीक है, फरवरी को, चार फरवरी और पांच फरवरी को आपकी क्लास चलने वाली है Political Science की यूट्यूब पे, तो आप लोग अवेयर रहिएगा इस बात से, आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। ओके, बिल्कुल। गुटनिरपेक्ष देशों का प्रथम शिखर सम्मेलन जो हुआ था आप सभी जानते हैं बेलग्रेड में हुआ था, और बेलग्रेड युगोस्लाविया में हुआ था, ठीक है, जिसका अध्यक्षता की थी मार्शल टीटो साहब ने की थी, और भारत की तरफ से जो प्रतिनिधित्व किया था, भारत की तरफ से जो गए थे वहां पे भाग लेने के लिए, उस समय के प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू थे। तो ये आंसर हमारा क्लियर हो गया। ओके, बिल्कुल।
फास्ट कीजिए, कहाँ जाओगे फास्ट करके? प्रथम गुटनिरपेक्ष सम्मेलन के अध्यक्ष कौन थे? तो जस्ट मैंने ओरली अभी बताया मौखिक रूप से कि प्रथम गुटनिरपेक्ष सम्मेलन के जो अध्यक्ष थे मार्शल टीटो साहब थे, और हमारा आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी आंसर हो जाएगा इसका। ओके, ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, option number D right answer हो जाएगा। आप लोगों ने शेयर नहीं किया क्या अभी तक? बहुत ही कम बच्चे जुड़े हुए हैं। ठीक, तो आप लोगों ने ही कहा था, आप लोगों के कहने पे ही ये सेशन लाया गया है ऑब्जेक्टिव प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का, जितने भी पूछे गए हैं 2009 से लेकर के 2022 तक में, आप लोगों के कहने पे ही सेशन लाया गया था। तो आप लोग जल्दी से एक बार शेयर भी कर लीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे सेशन का लाभ ले सके। ओके, एक बार जल्दी से शेयर कर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें से किसने खुले द्वार की नीति अपनाई थी? और सभी को बहुत ही अच्छे से पता है कि किस देश ने खुले द्वार की नीति अपनाई थी। खुले द्वार की नीति चीन ने अपनाई थी, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। और कब अपनाई गई थी चीन के द्वारा? 1978 में, 1978 में चीन के द्वारा खुले द्वार की नीति अपनाई गई थी। और फ्रीक्वेंटली क्वेश्चन ऐसा पूछा जाता है। ओके, फ्रीक्वेंटली पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में पहला सफल परमाणु परीक्षण कब किया गया था? भारत में पहला सफल परमाणु परीक्षण जो किया गया था यह 1974 में किया गया था। ठीक है, ओरली मैं बोल रहा हूं, सुन लीजिएगा, 1974 में किया गया था। उस समय प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी। कहाँ किया गया था? भारत में। भारत में राजस्थान का पोखरन एक जगह है, वहीं पे किया गया था, इसलिए इसको पोखरन वन के भी नाम से जानते हैं। पोखरन वन के नाम से जानते हैं। 1974 में किया गया था, उस समय प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी और इसका जो कोड नेम था वह स्माइलिंग बुद्धा था, मुस्कुराते हुए बुद्ध था। इतना ध्यान रखिएगा इससे रिलेटेड। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, परमाणु अप्रसार संधि नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी पर किस राज्य ने हस्ताक्षर नहीं किए हैं? किस राज्य ने हस्ताक्षर नहीं किए हैं? ठीक है, नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी पर किस राज्य ने हस्ताक्षर नहीं किए हैं? तो यह हो जाएगा भारत। भारत ने नहीं किए हैं। ठीक है, भारत ने इस पे सिग्नेचर नहीं किया क्योंकि भारत इसको पक्षपातपूर्ण मानता है। उन्नीस में दूसरा परमाणु परीक्षण हुआ था, उसका नाम ऑपरेशन शक्ति था, उसको पोखरन टू के नाम से जाना जाता है। यानी कि जो दोनों परमाणु परीक्षण भारत ने किए वो पोखरन में ही किए। ठीक है, तो पोखरन टू के नाम से जाना जाता है और इसका जो कोड नेम था ऑपरेशन शक्ति था, उन्नीस में किया गया था। उस समय प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी थे। I hope आपको क्लियर हो गया। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अप्रैल उन्नीस सौ उनचास में निम्न में से कौन सा संगठन बनाया गया था? तो अप्रैल उन्नीस सौ उनचास में अप्रैल उन्नीस सौ उनचास में जो संगठन बनाया गया था, आप सभी को पता है नाटो बनाया गया था, नॉर्थ नाटो बनाया गया था, ठीक है, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, जिसको उत्तर अटलांटिक संधि संगठन भी कहा जाता है। इंग्लिश में नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, हिंदी में उत्तर अटलांटिक संधि संगठन कहते हैं। 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को बनाया गया था। इसका हेडक्वार्टर ब्रुसेल्स बेल्जियम है। बेल्जियम एक जगह है, बेल्जियम एक देश है जहां पे एक जगह है ब्रुसेल्स। जैसे मान लीजिए भारत में एक जगह हो गया, बिहार हो गया, पटना हो गया, या फिर न्यू दिल्ली हो गया, गुरुग्राम हो गया, उसी तरह बेल्जियम एक जगह है ब्रुसेल्स, वहां पे इसकी, इसका हेडक्वार्टर है, ठीक। 12 सदस्य, जिस समय स्थापना हुई थी उस समय 12 सदस्य थे और वर्तमान में 30 सदस्य हैं। और नाटो में अमेरिकी नेतृत्व का विरोध फ्रांस ने किया था। इसका मतलब यह है कि नाटो का नेतृत्व जो है वो अमेरिका करता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्यूबा मिसाइल संकट किस वर्ष हुआ था? तो ये हम लोग पहले भी अभी जस्ट देख, देख चुके हैं, उन्नीस सौ बासठ में हुआ था। और क्यूबा मिसाइल संकट को शीत युद्ध का चरम बिंदु कहा जाता है, और क्यों कहा जाता है ये बात मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस कर लिया है। ओके, बिल्कुल ठीक है। कल एग्जाम है हिंदी का, कोई दिक्कत नहीं, एग्जाम है तो एक दिन में कुछ कर भी नहीं लोगे, ठीक है। अगर नहीं पढ़े होगे तो एक दिन में कुछ कर भी नहीं लोगे, सबसे बड़ी बात तो ये है। बिल्कुल 15 का उन्नीस सौ बासठ हो जाएगा, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसके द्वारा नाटो का नेतृत्व किया गया? तो कई बार, दो तीन बार मैंने बोल भी दिया है। तो संयुक्त राज्य अमेरिका ने नाटो का नेतृत्व किया था, और विरोध किसने किया था? संयुक्त राज्य अमेरिका के नेतृत्व का, तो विरोध जो किया था वो फ्रांस ने किया था। ओके, फ्रांस ने विरोध किया था, बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वार्सा संधि किस देश का सैनिक गुट था? तो वार्सा संधि के बारे में भी डिस्कस हो चुका है। तो वार्सा संधि जो सैनिक, सैनिक गुट था यह सोवियत संघ का था। यह जो था सोवियत संघ का सैनिक गुट था, ठीक है। पश्चिम जर्मनी इसमें थे, वार, पश्चिम जर्मनी नहीं, माफ कीजिए, अमेरिका, पश्चिम जर्मनी, फ्रांस, ये सब नाटो के थे। और वार्सा संधि सोवियत संघ का सैनिक गुट था। 1955 में इसको बनाया गया था, उन्नीस सौ इक्यानवे में खत्म हो गया, यानी समाप्त हो गया, डिजॉल्व हो गया उन्नीस सौ इक्यानवे में, 1991 में, ठीक है। वार्सा संधि खत्म हो गई थी। 8 सदस्य थे उस समय, और वार्सा जो जगह है कहाँ पे, पोलैंड में, वहीं पे यह संधि की गई थी। और किसको काउंटर करने के लिए, नाटो को काउंटर करने के लिए नाटो के जवाब में बनाया गया था। ये सभी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1917 में रूस में समाजवादी राज्य की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? कार्ल मार्क्स के द्वारा की गई थी, फ्रेडरिक एंजिल्स के द्वारा की गई थी, या फिर व्लादिमीर लेनिन के द्वारा की गई थी, या फिर स्टालिन के द्वारा की गई थी? तो कई बार आप लोग जानते हैं, ये सारा क्वेश्चन कॉमन है। व्लादिमीर लेनिन के द्वारा 1917 में ठीक है, 1917 में रूस में समाजवादी राज्य की स्थापना की गई थी। इसको 1917 का रूसी क्रांति भी कहते हैं, ये ध्यान रखिएगा। ठीक है, 1917 की रूसी क्रांति भी कहते हैं, कभी-कभी अक्टूबर क्रांति के नाम से भी आ जाता है, तो ये सब आपको ध्यान रखना है। ओके, कभी-कभी अक्टूबर क्रांति के भी नाम से आता है। बिल्कुल लेनिन हो जाएगा, बिल्कुल सही आंसर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो ध्रुवीयता का क्या अर्थ है? तो ये डिस्कस हो ही चुका है, तो हमारा ऑप्शन नंबर क्या है, सी है। और एक चीज आप देख रहे होंगे कि क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, इसका मतलब है कि क्वेश्चन कई बार पूछा गया है एग्जाम में, सिर्फ एक बार नहीं, कई बार क्वेश्चन जो है पूछे गए हैं और सेम क्वेश्चन पूछे गए हैं। इसलिए आप लोग इस पे हमेशा अपनी पकड़ बना करके रखिएगा कि अगर क्वेश्चन रिपीट होता है तो आपके लिए हमेशा पॉजिटिव सिचुएशन होगा। ठीक, और अगर आप लोग, आप लोगों ने मेरी वो क्लास 18 वीडियो की क्लास है, वन चैप्टर वन वीडियो, अगर आप लोगों ने अच्छे से किया होगा तो आप अच्छी तरह से आपको पकड़ होगी किस पे, जब आप एग्जाम देने जाएंगे क्वेश्चन जो सामने क्वेश्चन होगा उस पे, यानी कि बहुत ही काफ़ी डीपली काफ़ी डिटेल में वहाँ पे समझाया गया है। इसलिए मैं बार-बार कहता हूँ कि जिन बच्चों ने नहीं देखा है, अभी भी टाइम है, 6 को Political Science का एग्जाम है, एक बार जा करके उसको देख लो। ओके, बिल्कुल कर लिए, क्या कर लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1917 में रूस में समाजवादी राज्य की स्थापना किसने की थी? तो व्लादिमीर लेनिन, जस्ट हो चुका है डिस्कस, व्लादिमीर लेनिन के द्वारा की गई थी। इसको 1917 की रूसी क्रांति भी कहा जाता है और कभी-कभी इसको अक्टूबर क्रांति भी कहते हैं। ठीक है, 1917 की रूसी क्रांति या अक्टूबर क्रांति भी कहा जाता है। तो हमेशा ध्यान रखिएगा, अगर कैसे भी पूछ लेता है तो आपको वहां पे आ, दिक्कत नहीं होनी चाहिए, परेशानी नहीं होनी चाहिए कि मैंने पढ़ा ही नहीं। 1917 की रूसी क्रांति, अक्टूबर क्रांति, ये सब का सब संबंध रूस से ही था। ओके, बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लासनोस्ट व पेरेस्ट्रोइका के मंत्र किसने दिए थे? ठीक है, तो आपको पता होगा जो सोवियत संघ के अंतिम राष्ट्रपति थे, सोवियत संघ के अंतिम राष्ट्रपति, उन्होंने ये ग्लासनोस्ट और पेरेस्ट्रोइका के मंत्र दिए थे। तो उनका नाम है, उनका नाम है मिखाइल गोर्बाचेव। उनका नाम क्या है? Mikhail Gorbachev. Okay, option number D हमारा सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोवियत संघ का विघटन कब हुआ? ये बात आप सभी जानते हैं कि सोवियत संघ का जो विघटन हुआ था 1991 में, 1991 में। आप लोगों से मेरा क्वेश्चन है कि सोवियत संघ बना कब था? ठीक है, सोवियत संघ का विघटन तो सब जानता है 1991 में हुआ था, लेकिन सोवियत संघ बना कब था इसका आंसर करिए। कब सोवियत संघ का निर्माण हुआ था, सोवियत संघ का फॉर्मेशन कब हुआ था, वह डेट आपको बताना है। ठीक है, वह डेट आपको बताना है कि सोवियत संघ का निर्माण कब हुआ था। बिल्कुल मैं जानना चाहता हूं कितने बच्चों को पता है।
कितने बच्चों को पता है मैं जानूं जरा। 1917, 1917 बिल्कुल 1922 जिनका भी है बिल्कुल सही है। 1922, 1922 में, ठीक है, 1922 में सोवियत संघ का निर्माण हुआ था। 1917 की रूसी क्रांति के बाद, 1917 की जो रूसी क्रांति थी उसके बाद रूस में साम्यवादी शासन की स्थापना हुई और 5 साल बाद 1922 में सोवियत संघ की स्थापना हो जाती है। ओके, बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोवियत संघ के अंतिम राष्ट्रपति कौन थे? तो जस्ट मैंने अभी बताया किनके बारे में, मिखाइल गोर्बाचेव के बारे में। सोवियत संघ के अंतिम राष्ट्रपति थे। और जब सोवियत संघ का विघटन हुआ तो उस समय वो सबसे बड़ा देश कौन था? रूस था। तो रूस के राष्ट्रपति कौन बने थे? रूस के पहले राष्ट्रपति तो बोरिस येल्तसिन बने थे रूस के पहले राष्ट्रपति, ठीक है। नवनिर्मित रूस के पहले राष्ट्रपति कौन बने थे, ऐसा क्वेश्चन पूछा गया है। तो नवनिर्मित रूस के जो पहले राष्ट्रपति बने थे वह बोरिस येल्तसिन बने थे, यह ध्यान रखिएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1955 के वार्सा संधि में कौन सा देश सदस्य नहीं था? हमेशा मैं कहता हूं अगर नहीं वाला वर्ड हो, ठीक है, किसी में, किसी में केवल लगा हो, ठीक है, किसी में केवल लगा हो, ठीक, नहीं लगा हो, ठीक है, असत्य लगा हो, सत्य लगा हो, तो हमेशा ये कीवर्ड पे ध्यान रखिएगा, हमेशा इस कीवर्ड पे ध्यान रखिएगा। इसके कारण होता क्या है कि जल्दीबाजी में बच्चे पढ़ते नहीं है एग्जाम के प्रेशर में और ये कीवर्ड को मिस कर देते हैं, जिसके वजह से आता हुआ आंसर वो गलत करके चले आते हैं। ओके, इसलिए इस सब वर्ड को ध्यान रखना है। तो जो सदस्य नहीं है किसका, वार्सा संधि का, तो पश्चिम जर्मनी नहीं था। पश्चिम जर्मनी नाटो के खेमे में था, नाटो के, नाटो के उस साइड था, ठीक है, नाटो के साइड में था। और बाकी पोलैंड, पूर्वी जर्मनी और सोवियत संघ ये वार्सा संधि के अंतर्गत आते थे, ठीक है, बिल्कुल, इन सबने मिलकर वार्सा संधि की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जर्मनी का एकीकरण कब हुआ था? एक बच्चे ने मुझसे पूछा था यूट्यूब पे आ, कमेंट बॉक्स में कि जर्मनी का एकीकरण कब हुआ था, ठीक है। तो जर्मनी का एकीकरण जो हुआ था यह हुआ था 1990 में, ठीक है, 1990 में जर्मनी का एकीकरण हुआ था। 1961 में क्या किया गया था, बर्लिन की दीवार बनाई गई थी, ठीक है, 1961 में बर्लिन की दीवार बनाई गई थी, ठीक है, और इस दीवार को गिरा दिया गया 1961 में। बर्लिन की दीवार को क्या कर दिया गया, गिरा दिया गया। बर्लिन की दीवार को गिरा दिया गया, ठीक है।
और बर्लिन की दीवार को जब गिराया गया तो पूर्वी बर्लिन यानी कि बर्लिन का बीच से जो दीवार बना था 150 किलोमीटर लंबा, वह जर्मनी को दो पार्ट में बांटता था, एक तो पूर्वी जर्मनी और दूसरा पश्चिमी जर्मनी। तो जब बर्लिन का दीवार गिरा तो 1990 में क्या हुआ, जस्ट एक साल बाद अगले वर्ष जर्मनी का एकीकरण हो गया और जर्मनी का एकीकरण का जो वर्ष है यह 1990 होगा, ठीक है, कंफ्यूज मत करिएगा यहाँ पे, ठीक है। और बर्लिन की जो दीवार थी यह शीत युद्ध का सबसे बड़ा प्रतीक थी, यह भी ध्यान रखिएगा, शीत युद्ध का सबसे बड़ा प्रतीक। और बिल्कुल, और जो थी क्यूबा, क्यूबा मिसाइल संकट, वो शीत युद्ध का चरम बिंदु, शीत युद्ध का चरम बिंदु क्यूबा मिसाइल संकट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रेजनेव किस देश के राष्ट्रपति थे? ब्रेजनेव किस देश के राष्ट्रपति थे? तो ब्रेजनेव जो थे सोवियत संघ के राष्ट्रपति थे। ब्रेजनेव सोवियत संघ के राष्ट्रपति थे। और ये जितने भी क्वेश्चन आप लोगों को यहाँ देखने को मिल रहे हैं वो सारे अठारह, अठारह वीडियो में वन वीडियो वन चैप्टर के सॉल्यूशन में कवर किया जा चुका है। तो जो बच्चे देखे हैं उनके लिए बहुत अच्छा है, वो सब जानते हैं कि सारा जो क्वेश्चन है वहीं से फॉर्म हुआ है। और जिन्होंने नहीं देखा है तो इस सेशन के बाद जाके आप देख लीजिएगा कि आपको कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। एक एक क्वेश्चन को वहां करवाया गया है। कमेंट करते रहिए बच्चों, कमेंट आपका नहीं रुकना चाहिए, ठीक है, आपका कमेंट नहीं रुकना चाहिए, कमेंट करते रहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1991 में सोवियत संघ के विघटन के उपरांत कौन सा देश महाशक्ति के रूप में उभरा था? तो जब सोवियत संघ का विघटन हो गया तो दो ही महाशक्ति के बीच लड़ाई हो रही थी, एक तो सोवियत संघ, दूसरा अमेरिका। तो बचा कौन? अमेरिका बचा, ठीक है। तो अमेरिका हमारा आंसर हो जाएगा, अमेरिका हमारा आंसर हो जाएगा, बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूसरी दुनिया के देशों में किस प्रकार के देश आते हैं? दूसरी दुनिया के देश में जो देश आते हैं, पूंजीवादी देश है या फिर साम्यवादी देश है या विकासशील देश है या गुटनिरपेक्ष देश है, तो हमारा आंसर हो जाएगा साम्यवादी देश या सोवियत खेमे के देश, ठीक है, साम्यवादी देश या सोवियत खेमे के देश। वहीं तीसरी दुनिया के देश में कौन हो जाएगा? जो गुटनिरपेक्ष से जुड़े हुए जो देश है, गुटनिरपेक्ष आंदोलन से जो जुड़े हुए देश है, उनको तीसरी दुनिया का देश कहा जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक ध्रुवीयता की स्थिति किस राज्य के एकमात्र प्रभुत्व की परिचायक थी? तो एक ध्रुवीयता की जो स्थिति बनी, यहाँ पूछा जा रहा है एकमात्र प्रभुत्व, जाहिर सी बात है कि एक ध्रुवीयता में, एक ध्रुवीयता में केवल एक ही जो देश था वो संयुक्त राज्य अमेरिका था, तो हमारा option number D correct answer हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, बिल्कुल आप लोग आंसर करते रहिए, मैं देख रहा हूं आप सबके आंसर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राज्य अमेरिका के वर्तमान राष्ट्रपति कौन है? और मैं चाहता हूं कि सारे बच्चे इस पे आंसर करें। मैं चाहता हूं कि सारे बच्चे, जितने बच्चे जुड़े हुए हैं, सब इस पे आंसर करें कि संयुक्त राज्य अमेरिका के राष्ट्रपति वर्तमान में कौन है। ये आपके ऑप्शन आपके सामने दिख रहे होंगे। ओके, बिल्कुल आंसर करना आप सभी को, आंसर करो बच्चों। बिल्कुल डी नंबर जिनका भी है इनमें से कोई नहीं, बिल्कुल सही है, क्योंकि संयुक्त राज्य अमेरिका के जो वर्तमान में राष्ट्रपति है वो जो बाइडेन साहब हैं। कौन से हैं? जो बाइडेन साहब हैं, जो बाइडेन, ठीक है, ये अमेरिका के वर्तमान राष्ट्रपति हैं। तो हमारा ऑप्शन नंबर डी जिनका भी है बिल्कुल सही है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक देश नाटो का सदस्य है? नाटो का सदस्य है, ठीक है। आपको ना इस तरह के ऑप्शन जो दिया रहेगा ना, इसमें से हमेशा ध्यान रखिएगा कि ऐसा ऑप्शन जरूर आपको मिलेगा वहां पे जो उसका सदस्य नहीं होगा या उसका सदस्य होगा, ठीक है। तीन, तीन बहुत कॉमन दे देगा, एक उसका और दे देगा, बहुत ही बाहर से दे देगा। तो नाटो के सदस्य कौन है? देखिए भारत, भारत ऑप्शन है हमारा, भारत नाटो का सदस्य है, है पूछ रहा है, है पूछ रहा है तो ब्रिटेन हो जाएगा, है पूछ रहा है तो ब्रिटेन हो जाएगा, मुझे लगा नहीं पूछ रहा है, ठीक है, तो है पूछ रहा है तो ब्रिटेन हो जाएगा, बाकी के जो तीनों हैं वो नहीं है नाटो के सदस्य। ओके, बाकी के तीनों नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो हमारा बिल्कुल डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेरिका के वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पे या विश्व व्यापार केंद्र पर हमला कब किया गया था? तो 9/11 आप सभी को याद होगा, 9/11 आप सभी को याद होगा, ठीक है, ठीक है, 9/11 आप सभी को याद होगा, यानी कि 11 तारीख नौवां महीना, यानी कि 11 सितंबर 2001 को हुआ था। तो हमारा ऑप्शन जो हो जाएगा option number B right answer हो जाएगा, ठीक है, option number B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राज्य अमेरिका में कुल कितने राज्य हैं? तो सभी लोग जानते हैं, सभी बच्चे जानते हैं कि संयुक्त राज्य अमेरिका में 50 राज्य, 50 राज्य संयुक्त राज्य अमेरिका में। ओके, बिल्कुल, संयुक्त राज्य अमेरिका में जो है 50 राज्य है, बिल्कुल 23 का बी हो जाएगा, बिल्कुल। नेक्स्ट है, द्वितीय विश्व युद्ध में अमेरिका ने जापान के किस शहर पर परमाणु बम गिराया था? तो अमेरिका ने जापान के दो शहरों पर परमाणु बम गिराया था। याद रखने के लिए मैंने बताया था ट्रिक, हीना याद रखिएगा, हॉर्सीकार से हिरोशिमा, नोआकार से नागासाकी। यहाँ पे 6 अगस्त को गिराया गया और यहाँ पे 9 अगस्त को गिराया गया था और 1945 में गिराया गया था। तो हिरोशिमा और नागासाकी शहर का ही नाम हमसे पूछा जा रहा है, तो हीरो नागासाकी हमारा ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। देखिए कंफ्यूज करने के लिए आपको हाशिमा दिया हुआ है यहाँ पे, तो कंफ्यूज मत हो लीजिएगा। ओके, कंफ्यूज मत करिएगा, 34 का ए हो जाएगा, बिल्कुल 34 का ए हो जाएगा। और I sure मैं गारंटी देता हूं इस बात की कि जितने भी बच्चे जुड़े हुए हैं ना शुरू से उस सेशन से, ठीक है, और कंटिन्यू इस हमारे साथ जुड़े हुए हैं यूट्यूब सेशन पे, उनको दिक्कत नहीं होने वाली एग्जाम में, वो बिल्कुल बहुत ही अच्छा करके आएंगे। मैं ऑब्जेक्टिव की बात कर रहा हूँ, ठीक है, और ऑब्जेक्टिव आपका गया तो सब्जेक्टिव भी आपका अच्छा चला ही जाएगा, क्योंकि आप लोग बहुत अच्छे स्टूडेंट हैं और आप लोग पढ़ रहे हैं, बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2003 में अमेरिका ने किस देश पर हमला किया था? तो 2003 में अमेरिका ने जो हमला किया था इराक पे हमला किया था, ऑपरेशन इराकी फ्रीडम के अंतर्गत। ऑपरेशन इराकी फ्रीडम के अंतर्गत अमेरिका ने 2003 में इराक पर हमला किया गया था, यानी कि उस हमले का जो कोड नाम दिया गया था वह ऑपरेशन इराकी फ्रीडम था। ओके, 31 का क्वेश्चन गलत है, नाटो का सदस्य है भारत, रूस, चीन, क्या गलत है इसमें? क्या गलत है? 31 का कोई गलत नहीं, चीन नाटो का सदस्य कभी बना ही नहीं, रूस बना ही नहीं, भारत कभी बना ही नहीं, तो ब्रिटेन ही है नाटो का सदस्य। ब्रिटेन यूरोपीय यूनियन से बाहर हुआ है, नाटो से बाहर नहीं हुआ है। ओके, निम्नलिखित निम्न में से किस देश ने खुले द्वार की नीति अपनाई? देखिए क्वेश्चन जो है ना रिपीट हो रहा है, ओके, क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, तो ये ज़रूर ध्यान रखिएगा कि क्वेश्चन बार बार रिपीटेडली पूछे जा रहे हैं, इसलिए आपको इस सारे क्वेश्चन पे अपना कमांड कर लेना है, आपको याद कर लेना अच्छे से, ताकि एग्जाम में आए तो आपको आप अच्छे से उसको टैकल कर पाए। ओके, बिल्कुल। तो खुले द्वार की नीति चीन ने अपनाई थी, चीन ने अपनाई थी, और कब अपनाई थी आपको पता है, 1978 में, 1978 में, 1978 में चीन ने खुले द्वार की नीति अपनाई थी। और इसके 10 साल बाद 1988 में, 1988 में भारत के प्रधानमंत्री राजीव गांधी चीन का दौरा करने वाले पहले ऐसे प्रधानमंत्री बने जो युद्ध के बाद गए थे, ठीक है, युद्ध के बाद यानी कि उन्नीस सौ बासठ का भारत चीन युद्ध हुआ था, उसके बाद भारत का दौरा करने वाले, चीन का दौरा करने वाले भारत के पहले प्रधानमंत्री राजीव गांधी बने थे, और इसके 10 साल बाद 1988 में वो गए थे। क्वेश्चन को ना देखिए, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को याद करने का एक तरीका है कि रिलेट करके आप पढ़िए उसको, ठीक है, रिलेट करके पढ़िएगा तो आपको याद हो रहेगा वो लंबे समय तक। बिल्कुल। क्वेश्चन है, विश्व को इंटरनेट की सुविधा किस देश की देन है? तो इंटरनेट की देन है यूएसए की। संयुक्त राज्य अमेरिका ने विश्व को इंटरनेट की सुविधा दी। नीली जींस, नीली जींस अगर पूछ ले आपको तो यह भी यूएसए की देन है, ठीक है, नीली जींस यूएसए की देन है। एमबीए यूएसए की देन है, ठीक है, एमबीए का जो कल्चर आया यूएसए की देन है, ये सब यूएसए की देन है, ठीक है, तो यह ध्यान रखिएगा। एमबीए जो पाठ्यक्रम है ये भी यूएसए से आया है, नीली जींस जो हम लोग पहनते हैं ये भी यूएसए से आया है, और इंटरनेट ये भी यूएसए की देन है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुवैत पर किस राज्य ने कब्जा कर लिया था? तो कुवैत पर कब्जा कर लिया था इराक ने, कुवैत पर इराक ने कब्जा कर लिया था, ठीक है, दो तीन रीजन थे इसके और इसलिए कुवैत पर इराक ने कब्जा कर लिया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बराक ओबामा किस देश के राष्ट्रपति थे? तो बराक ओबामा जो राष्ट्रपति थे यह अमेरिका के राष्ट्रपति थे, ठीक है। और बराक ओबामा को 2009 में नोबेल प्राइज मिला था, ठीक है। 2009 में नोबेल पुरस्कार, शांति का नोबेल पुरस्कार मिला था। शांति का नोबेल पुरस्कार बराक ओबामा को 2009 में मिला था, ठीक है। तो यह भी ध्यान रखिएगा, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में एक नंबर में बनता है, बिल्कुल बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेरिका के किस राष्ट्रपति को शांति का नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया? जस्ट अभी जस्ट मैंने बताया, बराक ओबामा। कब किया गया था? 2009 में। बराक ओबामा को 2009 में शांति का नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था, ठीक है। शांति का नोबेल पुरस्कार 2009 में बराक ओबामा को प्रदान किया गया था, बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के प्रभुत्व से एक ध्रुवीयता कायम हो? देखिए कितनी बार क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, सब जानते हैं अमेरिका, सब जानते हैं कि अमेरिका के प्रभुत्व से एक ध्रुवीयता कायम हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रोनाल्ड रीगन किस देश के राष्ट्रपति थे? ये क्वेश्चन पहले आ चुका है और आप सभी ने आंसर किया था, यूएसए के राष्ट्रपति रोनाल्ड रीगन थे। Okay, good evening, good evening बच्चों, कुछ बच्चे और नए जुड़ रहे हैं। ओके, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक देश नहीं है? आया ना, नहीं, केवल, सत्य, असत्य, ये सब हमेशा ध्यान रखिएगा कीवर्ड। कौन सा एक देश नहीं है? देश कौन सा नहीं है यहां देखते हैं। देखिए म्यांमार एक देश है, भारत एक देश है, चीन एक देश है, आप सभी जानते हैं। हांगकांग नहीं है, हांगकांग चीन की टेरिटरी है, ठीक है। हांगकांग किसकी टेरिटरी है? चीन की टेरिटरी है, और चीन पे इसका, आ, चीन, हांगकांग पे चीन का कब्जा। जिस तरह, आ, ताइवान के केस में फास्ट क्लास प्लीज, फास्ट करके, फास्ट करके कहाँ जाओगे, मुझे तो ये समझ में नहीं आ रहा। हर हमेशा कुछ बच्चे जो है ना हमेशा फास्ट फास्ट करते रहते हैं। क्या फास्ट करेंगे? फास्ट करोगे फिर आ, फास्ट करने लगेंगे, फिर कहोगे सर बहुत ज़्यादा फास्ट हो रहा है। ओके, बिल्कुल सिटी है हांगकांग, बिल्कुल सिटी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूरो क्या है? सार्क देशों की मुद्रा, पाकिस्तान की नई मुद्रा, यूरोपीय संघ की मुद्रा और उपयुक्त में से कोई नहीं। तो आप सभी जानते हैं यूरो जो है यूरोपीय संघ की मुद्रा, यूरोपीय संघ के जो देश है उन सभी की जो एक कॉमन मुद्रा है, एक कॉमन कॉमन मुद्रा, ओके, यूरोपीय संघ की कॉमन मुद्रा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक मानवाधिकार संगठन है? तो दो मानवाधिकार संगठन के बारे में इस बुक में डिस्कस हुआ था। पहला तो था इंटरनेशनल एमनेस्टी इंटरनेशनल, तो हमारा ये ऑप्शन जो बिल्कुल सही होगा, और ये यूके बेस्ड था, लंदन बेस्ड था, और दूसरा था ह्यूमन राइट्स वॉच जो अमेरिकी बेस्ड था, ठीक है। तो दो मानवाधिकार संगठन के बारे में जिक्र हुआ था। नेक्स्ट हो जाएगा यूरोपीय संघ की स्थापना कब हुई? देखिए मैंने आपको बताया था यूरोपीय संघ की स्थापना जो हुई थी ना मास्ट्रिच संधि के अंतर्गत उन्नीस सौ तिरानवे में की गई थी। उन्नीस सौ बिरानवे में यूरोपीय संघ की स्थापना हेतु मास्ट्रिच संधि की गई थी, ऐसा एनसीईआरटी में लिखा हुआ है। मैं फिर से रिपीट करता हूं, उन्नीस सौ बिरानवे में यूरोपीय संघ की स्थापना हेतु मास्ट्रिच संधि, आ, बिल्कुल मास्ट्रिच संधि पर हस्ताक्षर किया गया था, लेकिन वहां पे ये नहीं लिखा हुआ है कि यूरोपीय संघ की स्थापना हो ही गई थी, ठीक है। इसलिए ये आता है कि उन्नीस सौ तिरानवे में यूरोपीय संघ की स्थापना हुई थी, लेकिन एग्जाम में उन्नीस सौ बिरानवे देता है तो हम उन्नीस सौ बिरानवे के साथ जाएंगे, ओके, उन्नीस सौ बिरानवे के साथ जाएंगे, बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में कौन आसियान का राष्ट्र नहीं है? आसियान का जो सदस्य राष्ट्र नहीं है, तो आसियान का जो सदस्य राष्ट्र जो हो जाएगा अल्जीरिया नहीं हो जाएगा, ठीक है, अल्जीरिया नहीं हो जाएगा। आसियान आप सभी जानते हैं, इसको कैसे लिखा जाता है, A S E A N, association, association of South East Asian Nations, ठीक है। यह कुल दस, दस देशों का क्या है, एक संगठन है, जिसमें से देश जो है मैंने शॉर्ट ट्रिक बताया था, B I C L, M M F और सोनी टीवी, एस टीवी, ठीक है। तो Brunei, Indonesia, Brunei, Indonesia, Cambodia, Laos, Myanmar, Malaysia, Philippines. हालांकि फिलीपींस की जो स्पेलिंग शुरू होती है पी एच से शुरू होती है, ठीक है, लेकिन मैंने याद रखने के लिए जो ट्रिक बनाया था ऐसे बना दिया था। और एस से आ, सिंगापुर, थाईलैंड और वियतनाम, ठीक है। तो बी सी I L ऐसे याद रखिएगा, महिला मुक्केबाज फेडरेशन, सोनी टीवी ऐसे याद रखिएगा तो आपको याद हो जाएगा। और इसमें से कोई भी एक नहीं देता है तो आप वहां पे कर ले जाइएगा, ओके, बिल्कुल। और आसियान का जो हेडक्वार्टर है जकार्ता में, आसियान का जो हेडक्वार्टर कहाँ है, जकार्ता में है। शुरुआत में पांच सदस्य देश थे। और स्थापना कब हुई थी आसियान की? आसियान की जो स्थापना हुई थी 1967 में हो जा, 1967 में आसियान की स्थापना हुई थी, इतना ध्यान रखिएगा आसियान के बारे में, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा देश आसियान का सदस्य नहीं है? तो उस हिसाब से हो जाएगा श्रीलंका। श्रीलंका सार्क का सदस्य है, श्रीलंका सार्क का सदस्य, आसियान का सदस्य नहीं है, ओके, बिल्कुल।
नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, साफ्टा समझौते पर किस वर्ष हस्ताक्षर हुआ था? SAFTA, S A F T A, South Asian free trade agreement, free trade area agreement कहते हैं, ठीक है, इसको साफ्टा को। तो साफ्टा पे जो सिग्नेचर हुआ था यह 2004 में हुआ था, साफ्टा पे सिग्नेचर 2004 में हुआ था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस देश ने खुले द्वार की नीति अपनाई? थर्ड टाइम जो है आंसर आ, इसका आ रहा है तो डी हो जाएगा। चीन ने कब अपनाई थी? 1978 में, 1978 में। नेक्स्ट है, जर्मनी का एकीकरण कब हुआ? डिस्कस हो चुका है, 1990 में जर्मनी का एकीकरण हुआ था। 1961 में बर्लिन की दीवार बनाई गई थी। उन्नीस सौ नवासी में बर्लिन की दीवार गिरा दी गई और एक साल बाद 1990 में जर्मनी का एकीकरण हो गया। ओके, बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूरोपीय संघ के सदस्यों की मुद्रा क्या है? जस्ट डिस्कस हो चुका है। यूरो, यूरो जो है यूरोपीय संघ के सदस्यों की मुद्रा है। ईयू का जो गठन हुआ था यूरोपीय संघ का उन्नीस सौ बिरानवे यहाँ दिया गया है, तो उन्नीस सौ बिरानवे रेफरेंस ले लेते हैं। वैसे मैंने आपको कंसेप्ट क्लियर करके बताया था कि उन्नीस सौ तिरानवे में हुआ था, ठीक है। इसका जो हेडक्वार्टर है कहाँ है? ब्रुसेल्स बेल्जियम, जो नाटो का हेडक्वार्टर है जहाँ, उसी जगह पे यूरोपीय यूनियन का भी हेडक्वार्टर है। मेंबर की बात करें, सदस्य की बात करें तो 27 सदस्य देश है। ओके, 27 सदस्य देश है, इतना ध्यान रखिएगा यूरोपीय संघ के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण एशिया का कौन सा देश नक्सलीय उग्रवाद से प्रेरित है? नस्लीय उग्रवाद से, माफ कीजिए, नस्लीय उग्रवाद से प्रेरित है, जहां पे नस्लों के आधार पर भेदभाव किया जाता है। तो आपने श्रीलंका में पढ़ा था जहां तमिलों के साथ किया जा रहा है, तो हमारा आंसर जो हो जाएगा सी ऑप्शन हो जाएगा, श्रीलंका। दक्षिण एशिया की बात चल रही है तो सार्क के बारे में जानिए, ठीक है, S A A R C, South Asian Association for Regional Cooperation, ठीक है, सार्क। सार्क के जो सदस्य देश है यह 8 है। सार्क का हेडक्वार्टर जो है काठमांडू में है और सार्क की जो स्थापना हुई थी 1985 में ढाका में हुई थी और ढाका में ही सार्क का पहला सम्मेलन भी हुआ था। ओके, ढाका में ही सार्क का पहला सम्मेलन भी हुआ था, तो इतना ध्यान रखिएगा, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षेस का पहला शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो ढाका में हुआ था और ढाका कहाँ है? बांग्लादेश में है, बांग्लादेश में। ओके, ऑप्शन नंबर बी हमारा सही हो जाएगा, बी सही हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षेस में कुल कितने देश शामिल है? तो जस्ट मैंने बताया 8 देश शामिल है, दक्षेस में 8 देश शामिल है। भारत और भारत के आसपास के आप मैप पर नजर डालेंगे तो आपको पता चल जाएगा, इंडिया से जस्ट नीचे आए श्रीलंका और मालदीव 2 हो गया, इंडिया 3 हो गया, इंडिया के जस्ट पूरब में जाइए बांग्लादेश और जस्ट आ, उत्तर और, और पूरब के कॉर्नर पे जाइएगा तो भूटान हो गया, पांच हो गया, ठीक है। नेपाल जस्ट उत्तर में छठा देश है, उसके बाद पाकिस्तान जस्ट पश्चिम में सातवां देश है, और पाकिस्तान के बगल में अफगानिस्तान आठवां देश है। तो आठ कुल देश है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पंचायत किस देश की संसद है? तो राष्ट्रीय पंचायत नेपाल की संसद है। जैसे हमारे यहाँ संसद को संसद ही कहा जाता है, ठीक है, राज्यसभा और लोकसभा है, लेकिन नेपाल में राष्ट्रीय पंचायत बोला जाता है। उसी तरह अमेरिका में जो निचला सदन है उसको कांग्रेस और ऊपरी सदन को सीनेट बोला जाता है, ठीक है। तो हर जगह के अलग अलग नाम है। ड्यूमा रूस का है, तो ऐसे ही हर, हर किसी का अलग अलग नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा देश सार्क का सदस्य है? सार्क का सदस्य कौन सा देश है? तो सार्क का सदस्य जो हो जाएगा भारत हो जाएगा। भारत सार्क का सदस्य है। एशिया का एकमात्र देश जापान जो जी सेवन का मेंबर है, ठीक है। एशिया का एकमात्र देश जापान जो है वो जी सेवन का सदस्य है, यह भी ध्यान रखिएगा। एशिया का और कोई भी देश जी सेवन का सदस्य नहीं है। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग बच्चों, गुड इवनिंग। कुछ बच्चे जुड़ रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत एवं बांग्लादेश के बीच फरक्का समझौता कब हुआ था? गंगा नदी के जल के बंटवारे को लेकर जो समझौता हुआ था, फरक्का समझौता, यह उन्नीस सौ छियानवे में हुआ था, 1996 में हुआ था भारत और बांग्लादेश के बीच फरक्का समझौता, गंगा नदी के जल के बंटवारे को लेकर के, यह भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैकमोहन रेखा क्या है? तो मैकमोहन रेखा डिस्कस भी हो चुका है, भारत और चीन के बीच की सीमा रेखा और किस एरिया में पड़ती है? तो अरुणाचल प्रदेश में पड़ती है, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश में, आंध्र प्रदेश नहीं याद रखिएगा, अरुणाचल याद रखिएगा, ठीक है, अरुणाचल याद रखिएगा, अरुणाचल प्रदेश में पड़ती है, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षेस की स्थापना कब हुई थी? दक्षेस यानी कि SAARC, S A A R C, इसकी स्थापना कब हुई थी? दक्षिण एशिया क्षेत्रीय सहयोग संगठन, दक्षेस को हिंदी में दक्षिण एशिया क्षेत्रीय सहयोग संगठन कहते हैं, इंग्लिश में इसको सार्क कहते हैं, और सार्क कभी-कभी आपको ऐसा भी लिखा हुआ मिल जाएगा, ठीक है, सार्क ऐसा भी लिखा हुआ मिल जाएगा। तो दक्षेस की जो स्थापना हुई थी मैंने बताया था कितना, 1985 में, 1985 में दक्षेस की स्थापना हुई थी। कहाँ पे हुई थी? ढाका बांग्लादेश में हुई थी, इसलिए जो पहला सम्मेलन है वहीं पे मनाया गया था, लेकिन इसका हेडक्वार्टर काठमांडू में है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ चौरानवे, उन्नीस सौ पचासी, बिल्कुल चौरानवे कौन लिख रहा है भाई? नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षेस की स्थापना कब हुई थी? Same, same question, similar question, यही रिपीट हो गया क्या? नहीं, अलग है, ये उन्नीस में भी पूछा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षेस का मुख्यालय क्या है? तो दक्षेस का मुख्यालय काठमांडू में है, अभी जस्ट मैंने बता दिया, ठीक है, बिल्कुल। और पहला सम्मेलन ढाका में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बांग्लादेश को भारत ने कब मान्यता दिया था? तो बांग्लादेश को भारत ने मान्यता दिया था जस्ट 1971 में। युद्ध, जब भारत ने पाकिस्तान के साथ युद्ध जीत लिया पाकिस्तान के खिलाफ, तो भारत ने बांग्लादेश को मान्यता दे दिया एज ए कंट्री, ठीक है, बिल्कुल। इकसठ का उन्नीस सौ पचासी हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2014 में भारत चीन संबंध सुधारने की ओर से किस भारतीय प्रधानमंत्री ने पहल की थी? तो 2014 में आप सभी को अगर पता होगा तो 2014 में नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बन चुके थे, तो हमारा ऑप्शन हो जाएगा B number option Narendra Modi. Okay, B number option हो जाएगा नरेंद्र मोदी। एक बार मैं देख लूं आप लोगों की क्या कंडीशन है, स्थिति, ठीक है, बिल्कुल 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 चौसठ का बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस दक्षिण एशियाई देश में संवैधानिक संकट है? देखिए जिस समय क्वेश्चन पूछा गया था ना उस समय था, हालांकि आप सभी जानते हैं कि अभी भी कुछ समय पहले तक पाकिस्तान में ऐसी स्थिति देखने को मिल रही थी जहां पे संविधान संवैधानिक संकट था, और इसके हिसाब से जो आंसर हो जाएगा पाकिस्तान हो जाएगा, ए नंबर ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्रीलंका में जातीय संघर्ष के बारे में कौन सा कथन असत्य है यानी कि गलत है? ठीक है, ये सब वर्ड हाईलाइटेड है, यानी इसलिए मैंने हाईलाइट कर रखा है कि आपको ध्यान रहे एग्जाम में गड़बड़ा मत जाइएगा, वहां पे पूरा स्टेटमेंट पढ़ना है। और ये क्वेश्चन जो है स्टेटमेंट बेस्ड है, तो देख लेते हैं। असत्य पूछ रहा है जातीय संघर्ष के बारे में। श्रीलंका में राजनीति खुले तौर पर सिंहली लोगों की पक्षधर थी, बिल्कुल थी। तमिलों के हितों की अनदेखी की जाती थी, बिल्कुल। तमिल ईलम के लिबरेशन टाइगर्स को सार्क देशों का समर्थन प्राप्त था, बिल्कुल नहीं प्राप्त था। तो हमारा ऑप्शन जो हो जाएगा बिल्कुल सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे पूछा क्या जा रहा है, असत्य पूछा जा रहा है, गलत पूछा जा रहा है, तो सी नंबर ऑप्शन जो है हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारहवां सार्क सम्मेलन कहाँ हुआ था? जो एटीन्थ सार्क सम्मेलन हुआ था यह काठमांडू में हुआ था, ठीक है, यह काठमांडू में हुआ था और 2014 में हुआ था। 2014 के बाद 2016 में जो सार्क सम्मेलन शेड्यूल था, पहले से जो तय था वह कहाँ तय था? इस्लामाबाद पाकिस्तान में तय था। लेकिन 2016 में उरी अटैक होता है, आप सभी को पता है, ठीक है, पुलवामा अटैक होता है ना 2016 में, बिल्कुल पुलवामा अटैक में हमारे जो जवान है, भारत के जवान जो वो शहीद हो जाते हैं और भारत ने इसका बायकॉट कर दिया था, बॉयकॉट कर दिया था, मतलब भारत नहीं जाने वाले थे और इसी सिलसिले में सारे देशों ने इसका बॉयकॉट कर दिया और 2016 के बाद सार्क का सम्मेलन नहीं हुआ है। ओके, सार्क के बारे में एक और 2007 में, 2007 में, ठीक है, इसका जो आठवां सदस्य बना था ना, एट मेंबर, यह कौन बना था? अफगानिस्तान। अफगानिस्तान 2007 में इसका आठवां सदस्य बना था, ठीक है, बिल्कुल नहीं, ये रिकॉर्डेड वीडियो नहीं है, कौन कह रहा है रिकॉर्डेड वीडियो है?
कौन कह रहा है रिकॉर्डेड? रिकॉर्डेड वीडियो नहीं है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सार्क का मुख्यालय कहाँ है? तो सार्क का मुख्यालय कहाँ है? काठमांडू में। सार्क का मुख्यालय काठमांडू में है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, मैं फास्ट कर रहा हूं अपने हिसाब से, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा देश सार्क का सदस्य नहीं है? तो नहीं है कौन सा हो जाएगा? भूटान है, म्यांमार है, भारत है, नेपाल है, ठीक है, भूटान है और भारत है, तो म्यांमार नहीं है। म्यांमार किसका सदस्य है? आसियान का सदस्य है। म्यांमार आसियान का सदस्य है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा देश सार्क का सदस्य नहीं है? नहीं है मतलब जापान नहीं है, इसके हिसाब से, ऑप्शन के हिसाब से जापान नहीं है, भारत है, पाकिस्तान है और नेपाल है, जापान नहीं है, तो हमारा ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षेस का मुख्यालय कहाँ स्थित है? देखिए क्वेश्चन बहुत ज्यादा रिपीट हो रहा है, यानी कि आपको कमांड करना है, याद करना है और बस एग्जाम में हो जाएगा, ठीक है, इतना ही आसान है, जितना मैं बोल रहा हूँ बिल्कुल उतना ही आसान है, बस लगे रहिए। क्या बोल रहे हो? जापानीज, बिल्कुल जापानी, बिल्कुल बिल्कुल आपके क्वेश्चन जो है ना बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रथम एशियाई महासचिव, प्रथम एशियाई महासचिव, प्रथम एशियाई महासचिव थे कौन थे? आप सभी को पता है यू ठाट। यू ठाट जो थे प्रथम एशियाई महासचिव थे, किस देश से रिलेटेड थे? तो यह म्यांमार के थे, ठीक है, म्यांमार के थे बिल्कुल। और प्रथम महासचिव कौन थे? सिर्फ प्रथम महासचिव पूछेगा तो कौन थे? एंटोनियो गुटेरस तो वर्तमान में है, ट्रिगवेली जो फर्स्ट, ठीक है, फर्स्ट महासचिव थे किसके? यूएन के, या ट्रिगवेली थे, ट्रिगवेली थे, ठीक है, यह भी ध्यान रखिएगा। बान की मून दक्षिण एशिया के थे, संयुक्त राष्ट्र के महासचिव थे। एंटोनियो गुटेरेस वर्तमान में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसकी सिफारिश पर महासभा महासचिव की नियुक्ति करती है? तो यह जो है सुरक्षा परिषद की सिफारिश पे जो महासभा है महासचिव की नियुक्ति करती है। ओके, सुरक्षा परिषद की सिफारिश पे, बिल्कुल बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1945 में संयुक्त राष्ट्र की स्थापना हुई, उसका मौलिक सदस्य कौन था? उसका मौलिक सदस्य कौन था, यानी कि स्थापना के समय ही उसका मौलिक सदस्य कौन था? देखिए स्थापना के समय, जिस समय स्थापना हुई थी, कुल 11 सदस्यों ने, ठीक, कुल इक्यावन सदस्य थे, 51 थे, लेकिन ऑप्शन के हिसाब से भारत हो जाएगा, क्योंकि भारत 1945 के अक्टूबर में ही जो यूएन की स्थापना हुई थी, ठीक है, यह जो हुई थी 24 अक्टूबर, आप सभी को पता है 24 अक्टूबर 1945 को हुई थी, और भारत जो इसका सदस्य बना था यह 30 अक्टूबर 30 अक्टूबर 1945 को बना था, इसलिए ऑप्शन के हिसाब से भारत जो है हमारा राइट आंसर हो जाएगा। आप लोग के कमेंट बहुत कम गए, क्या हो रहा है? बिल्कुल डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ का महासचिव कौन है? वर्तमान की बात पूछी जा रही है तो वर्तमान में एंटोनियो एंटोनियो गुटेरेस साहब है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। बिल्कुल option number D right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव कौन है? वर्तमान में तो एंटोनियो गुटेरेस, इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर डी यहां भी हो जाएगा। देख लीजिए क्वेश्चन रिपीट है, ठीक है। क्वेश्चन 10 में पूछा गया है, क्वेश्चन 17 में पूछा गया, क्वेश्चन 11 में पूछा गया, इसलिए ध्यान रखना, हमेशा ये ध्यान रखना है क्वेश्चन रिपीट है इसलिए नहीं करेंगे, बल्कि पूछा गया कई बार, इसका इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा है। ओके सर एक नाम लो, नाम क्यों ले, नाम नाम कौन सा नाम ले और किसका नाम ले? अब ये मत कहने लग जाना कि मेरा नाम लो, मेरा नाम लो, ठीक है। बिल्कुल पढ़ते रहो, बिल्कुल एग्जाम भी है ना कल आपका। विश्व श्रम संगठन इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन का मुख्यालय कहाँ है? तो इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन का मुख्यालय है यह जिनेवा में, ठीक है। और इसकी जो स्थापना हुई थी, एस्टेब्लिशमेंट जो हुआ था, यह 1919 में हुआ था, इतना ध्यान रखिएगा, 1919 में हुआ था इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन का। ओके बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? 24 अक्टूबर 1945 को। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को हुई थी और भारत इसका सदस्य बना 30 अक्टूबर 1945 को। 2011, 12, 19 और 21। देखिए फ्रीक्वेंटली पूछा गया क्वेश्चन है, किस देश ने सुरक्षा परिषद में सर्वाधिक बार निषेधाधिकार यानी कि वीटो का यूज किया? सबसे ज्यादा वीटो पावर का यूज किसने किया? सबसे ज्यादा वीटो का यूज किया है रूस ने किया है, ठीक है। रूस के जगह पर अगर आपको सोवियत संघ मिल जाए तो वो भी आंसर कर सकते हैं आप। दूसरा सबसे अधिक बार किसने किया है? अमेरिका ने दूसरा सबसे अधिक बार किया, बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय का international court of justice ICJ. ICJ का जो मुख्यालय है यह the Hague Netherland, the Hague Netherland में आईसीजे का इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का मुख्यालय है। ओके रशियन, बिल्कुल रशियन। अमेरिका सेकंड हाईएस्ट किया, ठीक है, अमेरिका ने सेकंड हाईएस्ट किया। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमनेस्टी इंटरनेशनल किससे संबंधित है? तो मैंने बताया था दो नाम, एमनेस्टी इंटरनेशनल और ह्यूमन राइट्स वॉच। ये दोनों नाम जो है यह मानवाधिकारों की वकालत करता है, मानवाधिकारों से रिलेटेड बातें करता है। तो हमारा आंसर जो हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन हो जाएगा, मानवाधिकार से रिलेटेड। ओके मानवाधिकार से रिलेटेड यह एक संगठन है। जहां एमनेस्टी इंटरनेशनल यूके बेस्ड है, यूनाइटेड किंगडम यानी कि ब्रिटेन बेस्ड है, वहीं ह्यूमन राइट्स वॉच जो है, ह्यूमन राइट्स वॉच ये जो है अमेरिका बेस्ड है, ठीक है।
अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय का international monetary IMF international monetary fund, इसका जो वाशिंगटन में, ठीक है, वाशिंगटन में इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का मुख्यालय है। इसकी स्थापना जो हुई थी 1944 में हुई थी, 1944 में हुई थी। इसके सदस्य देशों की संख्या 190 है, ठीक है, इतना ध्यान रखिएगा बिल्कुल। और वहीं उन्नीस सौ चौवालीस से याद आए तो आ, वर्ल्ड बैंक है, ठीक है, इसकी भी स्थापना 1944 में हुई थी। वर्ल्ड बैंक का भी मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में, जहां अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष में देश सदस्य देशों की संख्या 190 है, वहीं एक कम एक सौ नवासी सदस्य देश है विश्व बैंक में, ठीक है, बिल्कुल बिरासी का डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ के चार्टर में कितनी धाराएं हैं? तो धाराएं जो है, आर्टिकल जो है कितना है, 111, यानी कि 111 आर्टिकल है, 111 आर्टिकल है, ओके बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व व्यापार संगठन वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में किस संगठन का उत्तराधिकारी? अच्छा, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन जो किस संगठन का उत्तराधिकारी है, तो आप सभी जानते हैं गेट का, general agreement on tariff and trade, general agreement on tariffs and trade GATT, ठीक है, यह गैट का उत्तराधिकारी है। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की बात आई है तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे में हुई थी, ठीक है, इसका हेडक्वार्टर जिनेवा, इसका हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड के जिनेवा में है, बिल्कुल। और सदस्य देशों की संख्या 164, 164 है। विश्व में व्यापार को यह कंट्रोल करता है, नियंत्रित करता है और यह रूल बनाता है व्यापार से संबंधित विश्व में, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय अणु ऊर्जा अभिकरण international atomic energy association, international atomic atomic energy association, इसकी जो स्थापना हुई थी यह हुई थी उन्नीस सौ सत्तावन में, उन्नीस सौ सत्तावन में हुई थी। इसका जो हेडक्वार्टर है वियना ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया नहीं वियना ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रिया की राजधानी है वियना, वहां पे हुआ था, ठीक है, इसका इसका हेडक्वार्टर है, बिल्कुल। सामान्य समझौता, व्हाट इज सामान्य समझौता? नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य नहीं है? सुरक्षा परिषद के पांच अस्थायी सदस्य आप सभी को पता है, यहां से नहीं हो जाएगा इटली, इटली नहीं है। बाकी तीन यहाँ पे दिया हुआ है, फ्रांस, ब्रिटेन और चीन, और दो जो है दोनों महाशक्ति का नाम नहीं दिया गया है, यूएसए और रूस, यूएसए और रूस, ठीक है, यह दो कुल पांच सदस्य संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के अस्थायी, और अस्थायी सदस्यों की संख्या दस होती है और अस्थायी सदस्यों का कार्यकाल दो वर्षों का होता है, ठीक है, बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रथम एशियाई महासचिव, क्वेश्चन रिपीटेड है, यू ठाक थे, यू थाट थे, ठीक है। और कहाँ के थे? म्यांमार के थे। बान की मून जो थे साउथ कोरिया के थे, ठीक है, बिल्कुल साउथ कोरिया के थे। और प्रथम अगर एशियाई हटा दे तो संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रथम महासचिव कौन थे? ट्रिगवेली। और वर्तमान में महासचिव कौन है? तो एंटोनियो गुटेरस साहब, एंटोनियो गुटेरस, ध्यान रखिएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ के कितने अंग हैं? तो अंग जो है कुल छह अंग है, सिक्स ऑर्गन है संयुक्त राष्ट्र संघ के। और सबसे बड़ी कौन सी है? महासभा है, सबसे बड़ी संयुक्त राष्ट्र महासभा संयुक्त राष्ट्र की ऑर्गन है, अंग है, बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व बैंक की स्थापना की कब हुई थी? वर्ल्ड बैंक की स्थापना डिस्कस हो चुका, आईएमएफ के साथ मैंने डिस्कस कर दिया है, तो डी हो जाएगा। हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी 1944 में हुई थी और सदस्य देशों की संख्या एक सौ नवासी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन संयुक्त राष्ट्र संघ का अंग नहीं है? तो महासभा है, सुरक्षा परिषद है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय है, यूनिसेफ नहीं है। यूनिसेफ बच्चों से संबंधित एक संगठन है, यूनिसेफ, ठीक है, U N I C E F, United Nation International Children Education Fund, children आ गया ना तो बच्चों से रिलेटेड यह एक संगठन है, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीटीबीटी प्रस्ताव संयुक्त राष्ट्र द्वारा कब स्वीकार किया गया? सीटीबीटी प्रस्ताव जो है संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा कब स्वीकार किया गया? Comprehensive test ban treaty, CTBT, comprehensive test ban treaty जो, जो प्रस्ताव स्वीकार किया गया था, बिल्कुल 1996 में, 1996 में। 1996 से कुछ याद आया? फरक्का समझौता। फरक्का समझौता भारत और बांग्लादेश के बीच में जो हुआ था यह भी उन्नीस सौ छियानवे में हुआ था। और सीटीबीटी प्रस्ताव संयुक्त राष्ट्र के द्वारा जो स्वीकार किया गया यह भी उन्नीस सौ छियानवे में किया गया, ठीक है। क्या लिख रहे हो? I miss you, I miss you too बच्चों, आई मिस you to. मैं भी आप सबको बहुत मिस करने वाला हूँ। 91 का उन्नीस सौ छियानवे हो जाएगा, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में शांति बनाए रखने का दायित्व किस पर है? विश्व में शांति बनाए रखने का जो दायित्व है यह सुरक्षा परिषद पर है। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद पर दायित्व है विश्व में शांति बनाए रखने का। इसको विश्व का सिपाही या विश्व का प्रहरी भी कहा जाता है। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद को विश्व का सिपाही या विश्व का प्रहरी भी कहा जाता है। ओके, मेरा नाम क्या है? एक बच्चा पूछ रहा है मेरा नाम क्या है, तो एक बार आप लोग कमेंट कर दीजिए कि मेरा नाम क्या है। ओके, मेरा नाम क्या है एक बार आप लोग कमेंट कर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ का सबसे बड़ा अंग कौन सा है? संयुक्त राष्ट्र संघ का जो सबसे बड़ा अंग है यह संयुक्त राष्ट्र महासभा होती है, ठीक है, संयुक्त राष्ट्र महासभा, तो बी ऑप्शन मेरा हमारा सही हो जाएगा। ओके, बी ऑप्शन सही हो जाएगा।
नाम देख लेना, जिन बच्चों ने भी नाम पूछा देख लेना, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। रोने वाला इमोजी क्यों बना रहे हो आप लोग? बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुरक्षा परिषद के कुल अस्थायी सदस्यों की संख्या कितनी है? कुल परमानेंट मेंबर कितने हैं? पांच परमानेंट मेंबर है, ठीक है। यूएसए, यूएसए, रसिया, चाइना, फ्रांस और ब्रिटेन, कुल पांच परमानेंट मेंबर है और दस नॉन परमानेंट मेंबर, यानी कि अस्थायी सदस्य दस होते हैं। उन अस्थायी सदस्यों का जो कार्यकाल होता है दो वर्षों का होता है। ओके, बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व के देशों के बीच व्यापार संगठनों के लिए कौन सा अंतर्राष्ट्रीय संगठन जिम्मेदार है? कौन सा अंतर्राष्ट्रीय संगठन है व्यापार के लिए? ठीक है, व्यापार के लिए ध्यान रखिएगा वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, विश्व व्यापार संगठन, ठीक है, विश्व व्यापार संगठन हमारा राइट आंसर हो जाएगा। और मैंने आपको बताया था छह को आपका पॉलिटिकल का एग्जाम है और चार और पांच को आपका यूट्यूब सेशन है, तो जरूर बच्चे आकर के देखेंगे। ओके, जरूर आकर के देखिएगा। मैं कहां से हूं? मैं बिहार का ही रहने वाला हूं, मैं बिहार का ही रहने वाला हूं। ओके, ईस्ट एंड वेस्ट, अच्छा east and west, Ankit sir always best, thank you. क्या क्या बच्चे, मतलब क्रिएटिविटी दिखती है आप लोगों की। ओके, नेक्स्ट है, भारत संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य कब बना? तो आप तो अपडेट के भी साथ कह सकते हैं तीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस को, तीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस को भारत संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य बना था। उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत आजाद हुआ। और कुछ ले सकते हैं क्या इससे? उन्नीस सौ बावन में आ, कौन सा परिषद था जिसमें प्रधानमंत्री उसके पदेन अध्यक्ष होते हैं? कौन सा परिषद है उन्नीस सौ बावन में जिसका गठन हुआ था? उन्नीस सौ बावन में, ठीक है, किसका गठन हुआ था जिसके प्रधानमंत्री अध्यक्ष होते हैं? याद करिए, इस तरह से याद करके रिलेट करिए, ठीक है। राष्ट्रीय कौन सा परिषद था? नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व अहिंसा दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? विश्व अहिंसा दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? मैं देख रहा हूं आपके आंसर्स आने चाहिए। उन्नीस सौ बावन में किसका गठन हुआ था जिसके प्रधानमंत्री अध्यक्ष होते हैं? राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद, बिल्कुल। राष्ट्रीय विकास परिषद, सुरक्षा परिषद, विकास परिषद था, बिल्कुल। डेवलपमेंट, ठीक है, ठीक है, नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल, ठीक है, ठीक है, ठीक है, एनडीएस, एनडीसी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। सुरक्षा नहीं, विकास परिषद, नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल, राष्ट्रीय विकास परिषद।
और ये जो अहिंसा दिवस मनाया जाता है 2 अक्टूबर को मनाया जाता है। विश्व अहिंसा दिवस 2 अक्टूबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 10 दिसंबर को विश्व मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है। 1 दिसंबर को विश्व एड्स दिवस मनाया जाता है। 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है और 8 मार्च को विश्व महिला दिवस मनाया जाता है। वहीं 13 मार्च को राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। इतना ध्यान रखिएगा, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रथम महासचिव कौन थे? तो त्रिगवेली साहब, त्रिगवेलाई लिखा हुआ है, कोई बात नहीं, हम त्रिगवेली पढ़ेंगे। बिल्कुल, यूं था संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रथम एशियाई महासचिव थे। संयुक्त राष्ट्र संघ के वर्तमान महासचिव हैं एंटोनियो गुटेरस साहब, ओके। नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र संघ के तत्वाधान में निःशस्त्रीकरण आयोग कब बना था? तो यह बना था 1952 में, उन्नीस सौ बावन में संयुक्त राष्ट्र संघ के तत्वाधान में निःशस्त्रीकरण आयोग बना था, ओके। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व मानवाधिकार परिषद, विश्व मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व मानवाधिकार दिवस जस्ट अभी डिस्कस हो गया, 10 दिसंबर को विश्व मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है। 1 मई को इंटरनेशनल लेबर डे मनाया जाता है। 26 जनवरी को हम लोग गणतंत्र दिवस मना, मनाते हैं, ठीक है, बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूएसए के वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पे हमला कब किया गया था? 2001 में। और कब किया गया था? 9/11। 9 क्या हो जाता हमारे यहाँ कैसे लिखते हैं? हमारे यहाँ पहले डेट लिखते हैं, ठीक है, फिर मंथ लिखते हैं, फिर ईयर लिखते हैं, ठीक है। यह इंडिया में होता है। वहीं अगर यूएसए की बात करें, यूएसए की बात करें तो पहले मंथ लिखा जाता है, फिर डेट लिखा जाता है, जो वहाँ का नॉर्मल जनरल ट्रेडिशन है उसके बारे में बात करें, फिर ईयर लिखा जाता है। तो 9/11 का मतलब जो 9 जो था यह मंथ था और 11 का मतलब डेट था, यानी कि 11 सितंबर को मनाया जाएगा। तो 11 सितंबर 2001 को मनाया जाएगा, ठीक है, 2001 को मनाया जाएगा, बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमनेस्टी इंटरनेशनल किससे संबंधित है? एमनेस्टी इंटरनेशनल जो है, एमनेस्टी इंटरनेशनल मानवाधिकार से। तीसरी चौथी बार ये रिपीट हो रहा है, ठीक है, तीसरा चौथा बार रिपीट हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है? 1 दिसंबर को मनाया जाता है। 10 दिसंबर को विश्व मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में शांति बनाए रखने का दायित्व तो सुरक्षा परिषद पर है। रिपीट हो रहा है क्वेश्चन, क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, इसलिए कहता हूं पढ़ो, ठीक है, इसलिए कहता हूं पढ़ो, ताकि अगर आ जाए आपके सामने तो आपके लिए पॉजिटिव हो जाएगा। बिल्कुल, मैं इंस्टाग्राम यूज नहीं करता बच्चों, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव कौन है? कितनी बार आ गया, कितनी बार, इसमें से आंसर कहाँ है, कहाँ है आंसर? इनमें से कोई नहीं होगा। एंटोनियो गुटेरस, एंटोनियो गुटेरस साहब वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव हैं, ओके, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैश्विक ताप वृद्धि ग्लोबल वार्मिंग किस सुरक्षा का मामला है? तो यह एक सामूहिक सुरक्षा का मामला है, ठीक है, यह एक सामूहिक सुरक्षा का मामला है। आप जिन बच्चों को ये लगता है कि डिस्कस नहीं कर रहे हैं सर, ठीक है, तो इसलिए मैं कहता हूं जो भी प्लेलिस्ट है वो जा करके देख लीजिए। मोर के ऑप्शन पे जाइएगा इस सेशन के बाद, वहां पे प्लेलिस्ट मिलेगा आपको, क्लिक करिएगा और देख जाइएगा। One video one chapter solution है, पूरा डिटेल में डिस्कस किया गया वहां पे, इसलिए आपका कंसेप्ट जो है वहां पे क्लियर हो जाएगा। गुड इवनिंग, कुछ बच्चे अभी भी जुड़ रहे हैं, बिल्कुल 101 गलत है, 101 गलत है, देख लेते हैं। यूएसए के वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पे हमला कब किया गया था? अगस्त के बाद क्या होता है, सितंबर होता है, 11 सितंबर 2001 को किया गया था। क्या गलत है, क्या गलत है? डेट जो होगा 11 हो जाएगा, मंथ जो हो जाएगा 9 हो जाएगा, तो अगस्त 8 हो जाता है, सितंबर 9 हो गया, तो 11 सितंबर 2001 बिल्कुल सही है, गलत नहीं है। संयुक्त राष्ट्र संघ के तत्वाधान में निशस्त्रीकरण आयोग बना था उन्नीस सौ बावन में, उन्नीस सौ बावन में बना था, और ये क्वेश्चन में तीसरी बार शायद रिपीट हो रहा है। ओके, नोटिफिकेशन नहीं आया था, नोटिफिकेशन नहीं आया, नोटिफिकेशन नहीं आता, आपने ऑन नहीं कर रखा होगा, education baba का जो नोटिफिकेशन है आपने ऑन नहीं कर रखा होगा, आपने बेल आइकन नहीं दबा रखा होगा। जो बेल आइकन होता है ना वो प्रेस करके रखना, ताकि जो भी नया क्वेश्चन मिले, जो भी नया सेशन आए वो मिल जाए आपको, ठीक है। और कोई बात नहीं, फास्ट बिल्कुल ऑलमोस्ट फास्ट ही है, अब इससे ज़्यादा फास्ट क्या करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य स्वतंत्र उत्पन्न होता है किंतु सर्वत्र वह बंधनों में बंधा हुआ है, या किसने कहा था? तो ये रूसो कहा था। रूसो साहब ने क्या था, बहुत बड़े दार्शनिक थे, इन्होंने कहा था, ठीक है, फिलोसफर जिनको कहते हैं इंग्लिश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑन लिबर्टी पुस्तक के लेखक कौन है? तो जे एस मिल साहब ऑन लिबर्टी पुस्तक के लेखक हैं। नेक्स्ट है, पर्यावरण की सुरक्षा के लिए सबसे पहला अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ हुआ था? और ये ये बातें जो है ना, नोटिफिकेशन नहीं आता है, आपने नेट ऑन कर रखा था जिस समय ये क्लास होती है पाँच बजे का शेड्यूल था, आपने नेट नहीं ऑन कर रखा होगा, तभी दो ही कंडीशन में नोटिफिकेशन नहीं आ पाएगा। आपने अगर सब्सक्राइब रखा है और बेल आइकन नहीं प्रेस कर रखा है, ठीक है, तो नहीं आ सकता है। दूसरा, आपने सब्सक्राइब रख, कर रखा और बेल आइकन भी प्रेस कर रखा और आपने नेट नहीं ऑन कर रखा है तो नोटिफिकेशन नहीं आ सकता, ठीक है, बिल्कुल। तो यह जो हो जाएगा सबसे पहला स्टॉकहोम में हुआ था, स्टॉकहोम सम्मेलन के भी नाम से इसको जानते हैं, और 1972 में हुआ था, 1972 में हुआ था, स्टॉकहोम में हुआ था। चूंकि स्टॉकहोम में हुआ था इसलिए इसको स्टॉकहोम सम्मेलन के नाम से जाना जाते हैं। यह सबसे पहला अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन था, किस मुद्दे पर? पर्यावरण के मुद्दे पर। ओके, बिल्कुल।
मैं कोशिश करूंगा, मैं कहूंगा कि पीडीएफ डाल देने के लिए। ओके, बस कुछ ही क्वेश्चन और बचे हैं। किस कमेटी की रिपोर्ट पर भारत सरकार ने पर्यावरण विभाग स्थापित किया था? तो यह तिवारी कमेटी थी, यह तिवारी कमेटी थी, ठीक है। तिवारी कमेटी की सिफारिश पे, तिवारी कमेटी की रिपोर्ट पे भारत सरकार ने पर्यावरण विभाग स्थापित किया था। ओके, आंसर करते रहिए बच्चों। सर ज्योग्राफी का, अच्छा मेरा जो सब्जेक्ट है Political Science है, जो बच्चे जुड़े हुए हैं उनको पता होगा, ठीक है। तो मैं Political Science की गारंटी ले सकता हूँ और मैंने लिया भी, मैंने बताया भी कि मैं बताऊंगा, इसलिए मैं बता रहा हूँ, ठीक है। और आप लोगों की डिमांड पे ही ये सेशन लाया गया था, मुझे तो लगा खत्म हो गया, और जाहिर सी बात है ये सारा क्वेश्चन करवाया जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ बिरानवे में किस शहर में पृथ्वी सम्मेलन हुआ था? तो रियो डी जेनेरियो, ब्राजील का एक शहर है रियो डी जेनेरियो, ठीक है, ब्राजील देश है, वहां का एक शहर है रियो डी जेनेरियो, वहां पे उन्नीस सौ बिरानवे में पृथ्वी सम्मेलन हुआ था। चूंकि यह रियो डी जेनेरियो में हुआ था इसलिए इसको रियो सम्मेलन के भी नाम से जानते हैं। ओके, रियो सम्मेलन के भी नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओजोन परत में हो रहे तीव्र क्षय के कारण जो नुकसान हो रहा है तेजी से, इसके कारण कौन सी किरण पृथ्वी के वातावरण को नुकसान पहुंचा रही है? यहाँ पे होगा गामा किरण है, एक्सरे किरण है, इंफ्रारेड है या अल्ट्रा अल्ट्रा वायलेट है? तो अल्ट्रा वायलेट किरण, ठीक है, जो सूर्य से जो अल्ट्रा वायलेट किरण आती है उसको, उससे हमें जो ओजोन परत है यह प्रोटेक्ट करता है, ठीक है, ओजोन परत प्रोटेक्ट करता है, बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहला पर्यावरण शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था? देखिए यहाँ पे पहला, पहला अंतरराष्ट्रीय सम्मेलन किस पे? पर्यावरण के मुद्दे पे। और अब क्वेश्चन ये देखिए, पहला पर्यावरण शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो हम क्यों मारेंगे दूसरी जगह, स्टॉकहोम ही मारेंगे ना, स्टॉकहोम में हुआ था, इसलिए इसको स्टॉकहोम सम्मेलन के नाम से जाना जाता है। और कुछ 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 क्वेश्चन गलत दिए हुए हैं, ठीक है, वहां पे, इसलिए कंफ्यूज मत करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बच्चों के अधिकारों के लिए कौन सा अंतर्राष्ट्रीय संगठन है? तो मैंने बताया था कौन सा, यूनिसेफ। यूनिसेफ बच्चों के अधिकारों के लिए अंतर्राष्ट्रीय संगठन है, यू एन आई सी ई और एफ, यानी कि United Nation International Children Children Education Fund. इसको यह यूनाइटेड नेशन की एक संस्था है जो बच्चों के अधिकारों से संबंधित बात करती है, ठीक है, बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हम लोग विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाते हैं? तो पांच जून को मनाते हैं विश्व पर्यावरण दिवस। विश्व पर्यावरण दिवस पांच जून को मनाया जाता है। ओके, बस हो गया, कुछ क्वेश्चन और है बच्चों। निम्नलिखित में से कौन एक पर्यावरणविद नहीं है? सुनीता नारायण, मेधा पाटकर, आर के पचौरी, अरविंद केजरीवाल। अरविंद केजरीवाल का क्या है? यह एक राजनीतिज्ञ है, पॉलिटिशियन है। और कौन है? दिल्ली के वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं, आम आदमी पार्टी से इनका संबंध है। ओके, बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व महिला दिवस आठ मार्च, आठ मई को, आठ मार्च, आठ मार्च को मनाया जाता है। विश्व महिला दिवस 8 मार्च को मनाया जाता है। ओके, बिल्कुल। कमेंट करिए तो राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? बिल्कुल, राष्ट्रीय महिला दिवस कमेंट करिए तो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थर्टीन वाट, थर्टीन मार्च राष्ट्रीय महिला दिवस, नहीं नहीं नहीं। भूमंडलीकरण किस विचारधारा पर टिका है? भूमंडलीकरण, इसको, इसका दूसरा नाम है वैश्वीकरण और इंग्लिश में इसको ग्लोबलाइजेशन कहा जाता है। यह किस विचारधारा पर टिका है? तो यह उदारवाद की विचारधारा पर टिका है। ठीक है, सरकार जब तक उदार नहीं होगी तब तक वैश्वीकरण नहीं हो पाएगा। ओके, तेरह फरवरी बिल्कुल सही आंसर है, जिनका भी तेरह, तेरह फरवरी है बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस देश ने खुले द्वार की नीति अपनाई? तो आप सभी को पता है चीन ने अपनाई थी, और कब अपनाई थी? 1978 में, 1978 में अपनाई थी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानवाधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा कब की गई? तो यह की गई 1948 में। मानवाधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा जो की गई यह 1948 में की गई थी। किसके द्वारा की गई? किसके द्वारा की गई? तो किसके द्वारा की गई थी? यूनाइटेड नेशन के द्वारा। ठीक है, यूनाइटेड नेशन के द्वारा की गई थी मानवाधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा। और कब की गई थी? 1948 में, 10 दिसंबर 1948 को की गई थी। इसलिए हर वर्ष 10 दिसंबर को विश्व मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है। ओके, इसलिए 10 दिसंबर को हर वर्ष मेरे द्वारा, अच्छा आपके द्वारा की गई थी, बहुत अच्छा।
बिल्कुल बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कानून का समान संरक्षण शब्दावली कहाँ से लिया गया है? देखिए ध्यान रखिएगा टर्मिनोलॉजी पे, कानून का समान संरक्षण जो शब्दावली लिया गया है यह यूएसए से लिया गया, ठीक है, अमेरिका से लिया गया। वहीं दूसरा है कानून के समान, कानून के समक्ष समानता, कानून के समक्ष समानता, तो यह ब्रिटेन से लिया गया है, ठीक है। कानून के समक्ष समानता शब्दावली है ब्रिटेन से लिया गया है और कानून का समान संरक्षण जो शब्दावली है यह अमेरिका से लिया गया। ओके, यह बात ध्यान रखिएगा दोनों में, बिल्कुल। ओके ओके, बाईस का ए हो जाएगा, बिल्कुल बाईस का ए हो जाएगा। और तेईस का क्या हो जाएगा? कानून के समक्ष समानता हो जाएगा, ठीक है, बिल्कुल। तो आई होप खत्म हो गया, बिल्कुल आज की क्लास जो है खत्म हो गई और हम लोग मिलेंगे कब? चार फरवरी और पांच फरवरी को। ओके, चार फरवरी और पांच फरवरी को आप लोग यूट्यूब पे चेक कर लीजिएगा जा करके, ठीक है। नोटिफिकेशन वहां पे डाला हुआ रहेगा। चार और पांच फरवरी को हम लोग जरूर मिलेंगे एग्जाम से पहले, एग्जाम छह को है, चार और पांच को मिलेंगे, उसमें स्ट्रेटजी भी डिस्कस करेंगे, ठीक है, थोड़ी देर। और बिल्कुल क्लास यहीं तक आज रहने देते हैं। आपका जो जितना 2009 से लेकर के 2022 तक में जितने भी क्वेश्चन Political Science में पूछे गए हैं, ये सारे क्वेश्चन मैंने करवा दिया, ठीक है, ये सारे करवा दिया। और जो नए बच्चे हैं वो जाकर के इसका जस्ट पहले वीडियो भी है तो वह भी देख लीजिएगा education baba के चैनल पे। सेशन अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और शेयर कर लीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे सेशन का लाभ ले सके, ठीक है, बिल्कुल। तो आज की क्लास को बाइंड अप करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। और एक बात और, आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा कि क्लास कैसा लगा। तब तक के लिए बिल्कुल आई मिस यू टू बच्चों, मैं आप सभी को बहुत मिस करूंगा। तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखिए। Thank you, take care and bye bye.